तो mumbaiindians की टीम का कंडीशन इस समय आईपीएल 2024 में कैसा है ये हम सभी को पता है। तीन मुकाबले और तीनों ही मुकाबले ये हार चुके हैं। सबसे पहले गुजरात टाइटंस से हारे, फिर हैदराबाद से टीम, हैदराबाद की टीम से हारे और उसके बाद राजस्थान रॉयल्स की टीम ने इनको हराया। ओवरऑल यहाँ पे mumbaiindians की टीम इस समय आईपीएल 2024 में सबसे नीचे है पॉइंट्स टेबल में, लेकिन अब नहीं, क्योंकि SuryaKumar Yadav की वापसी हो गई है। अगले मैच में mumbaiindians की टीम के लिए SuryaKumar Yadav हमें 7 अप्रैल को दिल्ली कैपिटल्स के टीम के खिलाफ खेलते हुए दिखाई देंगे। ये न्यूज़ तो कल हमने आपको Telegram चैनल पे दी थी सबसे पहले, तो जिन लोगों ने हमें Telegram पे ज्वाइन नहीं किया है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, जाके ज्वाइन कर लीजिए। आईपीएल और क्रिकेट से जुड़ी हर खबर वहां पे हम प्रोवाइड करते रहते हैं। तो बात करते हैं कि सूर्या के आने के बाद इस टीम की प्लेइंग 11 कितनी ज़्यादा खतरनाक होगी और क्या कुछ बदलाव इस प्लेइंग 11 में होगा। तो मुंबई की प्लेइंग 11 के बारे में आपको बताऊं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि इस प्लेइंग 11 में मैंने सिर्फ 3 विदेशी को ही रखा है, क्योंकि इनके विदेशी गेंदबाज हो या बल्लेबाज कुछ उतने अच्छे फॉर्म में नहीं है और इंडियन खिलाड़ियों का इतना अच्छा ऑप्शन मुंबई के टीम के पास मौजूद है कि विदेशी खिलाड़ियों की इनको जरूरत ही नहीं है। सबसे पहले टॉप ऑर्डर में मुंबई की तरफ से नंबर 1 पे आएंगे रोहित शर्मा, जो कि हम सभी को पता है, उनके साथ ईशान किशन और 3 पे SuryaKumar Yadav. तो SuryaKumar Yadav अगले मैच में दिल्ली के खिलाफ 7 अप्रैल को खेलेंगे, जैसा कि हमने आपको बताया, और ये मुंबई का टॉप ऑर्डर होगा, टॉप 3 होगा। मिडिल ऑर्डर में नंबर 4 पे तिलक वर्मा, 5 पे नेहाल वधेरा, 6 पे हार्दिक पांड्या और 7 पे टिम डेविड। ये 4 खिलाड़ी मुंबई के मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज हो सकते हैं। मैं यहाँ पे पर्सनली सरप्राइज था आईपीएल के स्टार्टिंग से ही कि मुंबई की टीम ने नेहाल वधेरा को अपनी प्लेइंग 11 में मौका क्यों नहीं दिया। लास्ट सीजन इन्होंने अच्छे रन बनाए थे, तो इस season I think he deserve to be in the playing 11। तो मैंने नेहाल वधेरा को रखा है और मुंबई को भी इनको मौका देना चाहिए। और बाकी टिम डेविड, हार्दिक पांड्या और तिलक वर्मा, ये 3 इनके मिडिल ऑर्डर बल्लेबाज कंफर्म हैं जो कि इनके प्लेइंग 11 में दिखेंगे ही दिखेंगे। और बॉलरों में एज ए बॉलर नंबर 8 पे जेराल्ड कोइट्जे, 9 पे पीयूष चावला, 10 पे नुवन थुसारा और 11 पे जसप्रीत बुमराह। ये 4 गेंदबाज इनके प्लेइंग 11 में दिख सकते हैं। अब नुवन थुसारा के बारे में शायद आपको ना पता हो, जिनको नहीं पता उनको बता दूं कि नुवन थुसारा श्रीलंकन गेंदबाज हैं जो कि बहुत ही अच्छे फॉर्म में हैं। आईपीएल के स्टार्टिंग से ही हमने अपने प्लेइंग 11 में इनको रखा था और अब तो 3 मैचेस हो भी चुके हैं। गेंदबाज कुछ उतना अच्छा परफॉर्मेंस कर नहीं रहे, क्वेना मपाका भी कुछ उतनी अच्छी गेंदबाजी कर नहीं रहे, तो सो दैट्स वाई मुझे लगता है नुवन थुसारा का इस प्लेइंग 11 में आने का वक्त आ चुका है और मुंबई को उनको इस प्लेइंग 11 में मौका देना चाहिए। और वहीं इंपैक्ट प्लेयर की बात करें तो आकाश मधवाल, जिन्होंने लास्ट मैच में कैसी गेंदबाजी की थी हम सभी ने देखा, ये इस प्लेइंग इलेवन में एज ए इम्पैक्ट प्लेयर दिखेंगे। हमने आकाश मधवाल को मुंबई की प्लेइंग इलेवन में काफ़ी पहले रखा था। इवन जब आईपीएल की स्टार्ट हुई थी तो पहले मैच में गुजरात के खिलाफ हमने अपने प्लेइंग इलेवन में उनको रखा था और जब उनको प्लेइंग इलेवन में मौका मिला तो हमारी वो जो जो प्लेइंग इलेवन थी वो राइट साबित हुई, क्योंकि उन्होंने पिछले मैच में बहुत ही अच्छी गेंदबाजी की। तो ये as a impact player Mumbai के इस प्लेइंग इलेवन में दिख सकते हैं और ये होगी SuryaKumar Yadav के वापसी के बाद mumbaiindians की टीम की नई प्लेइंग 11 और ये प्लेइंग 11 है मुंबई की सबसे मजबूत प्लेइंग 11। इसी प्लेइंग 11 के साथ mumbaiindians की टीम को उतरना चाहिए दिल्ली कैपिटल्स के टीम के खिलाफ। और देखिएगा आप कैसे दिल्ली की टीम के खिलाफ मुंबई की टीम अपनी पहली जीत हासिल करेगी अगर इस सबसे मजबूत प्लेइंग 11 के साथ उतरेगी। सूर्या की वापसी तो एक ह्यूज पॉइंट है, तो सभी mumbaiindians के टीम के फैंस को खुश हो जाना चाहिए क्योंकि अब मुंबई के अच्छे दिन आने वाले हैं और अब लगातार दो तीन मुकाबले भी मुंबई की टीम जीत सकती है जिस तरह से इनके टीम के खिलाड़ी हैं। टीम इन्वायरमेंट बस एक इनका माइनस पॉइंट है जो कि हमने काफ़ी पहले आपको बताया था। तो डिपेंड करता है अब टीम इन्वायरमेंट कैसा होता है, उस हिसाब से मुंबई की टीम परफॉर्मेंस करेगी या फिर इस टूर्नामेंट में कमबैक करेगी। लेकिन आपको क्या लगता है मुंबई की प्लेइंग 11 कैसी होनी चाहिए? सूर्या के वापसी के बाद किसे मौका मिलना चाहिए, किसे नहीं? क्या तीन विदेशी खिलाड़ी होने चाहिए या फिर चार? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। वीडियो को लाइक नहीं किया है तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, Telegram पे ज्वाइन कर ले, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, और चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलिए। LuxeCrick फैमिली का हिस्सा बन जाएं।